मेरा जो फूल डे रूटीन है अन दे अफ मै वर्क वही मैं शेयर कर रही हूँ ये वीडियो मैंने शूट करके रखी थी बट आई कुडिन्ट पोस्ट अभी तो छुटी लग गई है इस समर ब्रेक तो मी अन केट्स आर अट होम तो थर्सडे की सुबह है और लंच बॉक्स और जो कुकींग का रूटीन है वो अब होगा तो लंच बॉक्स के लिए जो कॉली फ्लावर है उसकी सबजी में बनाऊंगी उसी के साथ आवोकैडो की रोटी और फिर लंच के लिए मैं सोच्रिव की सिंपल साथ जो दाल है वो में बनाऊंगी तो इसकी लिए दाल को वाश करके मैंने सोक कर लिया है कॉली फ्लावर मैंने पहले ही कट करके रखी थी तो उसको एक बार मैंने अच्छे से वाश कर लिया है और आटे का डो भी लगा लिया है आवोकाडोस थे तो एक आवोकाडोस में आड़ कर दिया है तो बस तड़का लगाऊंगी सब्जी को तेल में सिंपल सा राई और जीरा एड़ किया है हींग एड़ किया है और कॉली फ्लावर के छोटी छोटे जो फ्लॉरेट से वो कट करके रखी थी तो वो एड़ करूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर और बेसिक मसालों के साथ सिंपल सी ये सबजी और बहुत ही जल्दी बन जाती है अगर कटिंग और चॉपिंग सब रेडी है तो कुकिंग बहुत फास्ट हो जाती है स्पेशली सुबह सुबह जब सब को घर से बाहर निकलना होता है ताइम इट टाइम इट इस वेरी एजी मील प्रेप में अगर कटिंग और चॉपिंग हम करके रख ले लाइक दो तीन वेजी हम कट करके रख ले अगर नेक्स डे मॉनिंग के लिए कुछ ग्रेवी चाहिए तो वो बना के पहले एक दिन पहले रख ले तो इस वेरी एजी मैं डेज डिसाइड नहीं करती हूँ कि किस दिन मुझे क्या बनाना है पर वन डे बिफोर मैं डिसाइड कर लेती हूँ कि नेक्स डे मॉनिंग क्या बनाना है तो उसके अगर कुछ और एक्स्टर प्रेपरेशन चाहिए तो मैं शाम को या फिर रात को ही करके रख देती हूँ तो सुबह उठके अगर आप डिसाइड करते हो टाइम भी बहुत लगता है और फिर फ्रेस्टेशन भी होता है क्यूंकि काम बहुत सारा होता है और फिर इस नाट प्लान और बस कुकर में दाल रख दिया है सबजी हो रही है तब तक यह जो रोटी है वो भी मैं सेख लूँगी और दूद गरम हो गया है वन्या उठ जाएगी तो उसको मैं दूद दे दूँगी शुरू शुरू में थोड़ा टफ लग रहा था क्योंकि इट वस अन्यू रूटीन इट वस अन्यू लाइक टोटल जेंज फॉर मी बहुत सालो बाद आइट वस जॉइनिग जॉब अगेन और सुबह एक साथ चार लोगों को ही घर से निकलना है और साथी साथ लंच बॉक्स और आफटरनून का लंच भी सब रेडी करके जाना है तो फर्स्ट वन टू वीक्स वर लाइक लिटल दिफिकल्ट पर एक बार वो रूटीन सेट हो जायना तो फिर यू डोंट फील मच आप यूस्ट हो जाते हो और जिस टाइम पे मैं जॉब पे जाती हूँ मैं पार्ट टाइम जॉब ही करती हूँ लाइक बाइद टाइम आइफिनिश मोस्ट आफ माय वर्क मैं जो किचन का काम है कुकिंग मैं फिनिश कर देती हूँ मोस्ट आफ देज तो लंच मैं बना की ही जाती हूँ ताकि डिनर में भी सब प्रिपेड रहे कुछ दिन ऐसे होते हैं मैं सिर्फ लंच के लिए थोड़ा बहुत कुछ बनाती हूँ और देन डिनर के लिए मैं कुछ अलग सा बनाती हूँ लाइक एवरी डे इस डिफरेंट पर अगर सुबही खाना अगर बन जाए न तो यूर सौर्ट पॉर दे होल डे तो बस अवकाडो की रोटी में बना लूँगी अवकाडो से रोटी बहुत ही सौफ बनती है रोटी फुले न फुले बहुत ही सौफ बनती है रोटी अगर आपने कभी ट्राइ नहीं किया न तो डू ट्राइट एक अवकाडो भी काफी है अब दो भी डाल सकते हो according to the number of rotis, chapatis you are making और यहाँ पर मैं सिंपल सा दाल बनाऊंगी तो घी के तड़के में राई, जीरा, हींग और गार्लिक को ऐसे क्रश करके और उसी के साथ टमाटर, करी, लीव्स और बस यह दाल आड़ कर दूँगी नमक, हल्दी, सिंपल, बेसिक और प्लेन दाल यह राईस के साथ काफी अच्छा लगता है और बस बन्या रेडी हो गई है तो उसको नाश्टे में वही मैंने दिया है रोटी और सबजी कर दो तो प्लेन दाल स्निक्दा को अपने टीचर के लिए फूल लेके जाना था तो हमारे अपार्टमेंट के बाहर ये बड़ा सा है बिसकस का पेड़ है उसमें बहुत सारे फूल आते हैं स्पेशली स्प्रिंग से लेके समर तक बहुत सारे और कलरफुल डबल शेड़ फ्लावर्स है तो उसी पेड़ में से एक तो जो फूल है मैंने उसको तोड़ के दिये और वही फूल मैं भगवान जी के लिए भी मंदिर के लिए भी यूज़ करती हूँ बहुत ही करती हूँ और बस आ गई हूँ बच्चों को स्कूल डॉप करके तो डिशवाशर में अभी लोड कर दूँगी जो भी डिश्वाशर में जानी है वो मैं लोड करके बागी के जो है वो सब वाश कर दूँगी कुक टॉप और जो काउंटर टॉप है उसको अच्छे से क्लीन करके ड्राइ करके हिफ मैं घर से निकलती हूँ भले लिविंग रूम थोड़ा मैसी रहे पर I see that kitchen is all set neat and clean तो बस cooktop मैंने अच्छे से clean कर दिया है जो tissue है उसी को wet करके मैं cooktop को clean कर देती हूँ मेरे पास spray भी है पर जिस दिन बहुत ही oily होता है cooktop बहुत ज़्यादा खाना बनता है उस दिन में spray यूज़ करती हूँ otherwise daily like मैं जो tissue है उसी से ही अच्छे से मैं wipe और clean बहुत ही अच्छे से हो जाता है और bounty का tissue में use करती हूँ काफी अच्छा और sturdy है एक tissue को आप wash करके ना बहुत बार use कर सकते हो it's like a cloth so मुझे काफी अच्छा लगता है कपड़ा use करो फिर वो कपड़े में stains आते है उसको wash करो I feel tissue is the best and it works good for me तो और फिर कपड़े से ही मैं dry कर देती हूँ और बस sink को भी अच्छे से clean करके dry कर दूँगी and then kitchen का काम जो है हो जाएगा उसके बाद I will take shower get ready नाश्टा करूँगी और फिर में निकलूँगी और tissue फेकने से पहले dustbin जो है उसको भी अच्छे से मैं एक बार पूरा dustbin बाहर से और अंदर से lid जो है मैं एक बार अच्छे से wipe करके फिर tissue जो है फेकती हूँ जानि tissue का पूरा use हो जाता है dustbin पे भी dust particles ऐसे जमते हैं तो it doesn't look clean so every time I use and throw the tissue मैं एक बार tissue को wash करके गीले tissue से अच्छे से dustbin को wipe करके फिर मैं trash करती हूँ और बस kitchen is all set and clean तो बस light off कर देते हैं तो बस I am ready for the day और आज मैंने sofa को ठीक नहीं किया था ने तो sofa भी living room को भी थोड़ा reset करके फिर मैं shower लेने जाती हूँ तो quickly अभी sofa को मैं reset करूँगी पिलोज वगरा ठीक ठाक करके फिर मैं नाश्टा करूँगी और छोटे से एक box में मैं कुछ light सा snack लेके जाती हूँ जैसे के एक बनाना हुआ या कोई भी fruit या फिर जो protein के बार साते हैं या फिर मखाना या फिर वो peanut butter के crackers ऐसे कुछ न कुछ रोज में थोड़ा बहुत लेके जाती हूँ अरवंड 1.45 को मैं स्कूल से निकलती हूँ और घर आते आते इट्स 2.10 और फिर फटाफट से 20 मिनट में खाना खतम करके अगेइन 2.35 को मैं निकलती हूँ बच्चों को स्कूल से पिक करने तो आते वक्त जो भी मैंने snack केर किया है वो मैं खाते खाते आती हूँ नहीं तो फिर कई बार स्कूल में भी snacks होते हैं लैक बच्चे जो खाते हैं न स्कूल लंज तो वो भी रहता है तो that also we can have तो fruits या फिर कभी कुछ bread या cheese steaks ऐसे रोस तो मैं नहीं खाते हूँ जिस दिन fruits रहता है I prefer eating otherwise I don't तो बस अभी नाश्टा करूँगी आज थोड़ा filling सा नाश्टा है कभी-कभी मैं अच्छे से पूरा नाश्टा करके जाती हूँ कभी-कभी थोड़ा लेट हो जाता है या फिर कभी जादा खाने का मन नहीं करता तो फिर क्या होता है थोड़ी देर बाद फिर भूख नगले लगती है तो मैं ready हो गई हूँ time is around 9.15 नाउ तो अभी नाश्टा करूँगी और 9.45 तक मैं घर से निकलती हूँ तो it's a quite sunny day so I am happy तो हाट अगरा मैंने चेक कर लिया है बैग में है चाता भी है इंकेस कभी-कभी बारीच होती है तो हाट और चाता हमेशा मेरे बैग मेरे रहता है water bottle ले लिया है and yes I am ready और आज मैंने एक yellow color का polka dots का top पहना है और उसके साथ black color का plazo ऐसे sunny days में ना ऐसे loose pants मुझे ना काफी comfortable लगते है so yes मैं नाश्टा करके फिर में निकलती हूँ and I will see you maybe after school okay और आज Thursday है तो बच्चों का early dismissal होता है 1.15 तक बच्चे छूट जाते है स्कूल से so Thursdays को मैं थोड़ा कम काम करती हूँ 12.30 तक ही मैं work करती हूँ और फिर घर आके bag रखके फिर स्कूल जाके बच्चों को pick कर लेती हूँ और फिर उस दिन Thursdays को हम तीनों मिलके ही lunch करते हैं और घर आते ही स्कूल से bags उनका shoe, socks, a tiffin box ये सब अपने अपने जगे पे रखना मैं उनसे ही कहती हूँ वैसे ये जो छोटी मोटी आदते हैं उनको लगती है ने तो सब वैसे ही पड़ा रहता है या फिर मैं करती हूँ इस आर लाइक दा स्मॉल तिंग्स जो हम बच्चों में भी कल्टिवेट कर सकते हैं like they are also a part of family so वो अपना खुद का काम जो छोटा छोटा वो कर सकते हैं उन्हें जरूर करना चाहिए और हमें भी उनको एंकरेज करना चाहिए तो बस हम तीनों ने लंच कर लिया है एक साथ और अगें डिशिस डिशिस तो किचन में खतम ही नहीं होती पूरा दिन सिंग जो है भरा रहता है और अभी आफटरनून का टाइम है तो आज डिनर में पाव भजी बनाना है तो बहुत दिनों से वन्या जो है पूछ रही थी तो मैंने कहा था कि आज मैं बनाऊंगी तो इसलिए सिंपल सा लंच में मैंने दाली बनाया था यही सोचके कि डिनर में हम पाव भजी खाएंग वेजी आपके चॉइस के आप ले सकते हो मैंने कैपसिकम लिये है पोटैटोस कॉली फ्लावर फिर ओनियन्स और टोमेटोस यह वेजी मैंने ली है कैरेट्स भी आप उसमें अड़ कर सकते हो थोड़े से कलर के लिए बीटरूट भी एक बार मैंने बीटरूट डाला था पर आड़ करना नहीं तो अगर वो कड़वा निकला तो पूरा सबजी का टेस्ट पिकर जाएगा तो वेजी जो है कैपसिकम आलू कॉली फ्लावर ग्रीन पीस यह मैं कुकर में बॉइल कर लूँगी और फिर टोमेटो और ओनियन का में प्योरे बना लूँगी अलग-अलग कर के और फिर हम इसकी सबजी बनाएंगे तो सबजी जो है मैं अभी बना के रग दूँगी ताकि शाम को I don't have that much work मैं हमेशा ऐसी करती हूँ रात को अगर रोटी सबजी भी बनानी हो तो कुकिंग जो है सबजी जो है मैं चाहे पीने से पहले बना देती हूँ ताकि शाम में क थोड़ से घी में हल्दी में डाला है मक्वाने डाले है और थोड़ा सा ओपर बटर डाला है एक अच्छा सा बट्री टेस्ट उस में आता है अच्छे से मैं इसे रोस्ट करूंगी पर उन से रुका नहीं जा रहा था थोड़ा सा ब्हून के मेंने उनको दे दिया बाकी का जो है अच्छे से मैं रोजट करके एक डबे में डाल के रखूंगी तो like it will be good for a week तो आते जाते हैं ये लोग खाते रहते हैं और लंच बॉक्स में स्कूल के छोटे से स्नैक के लिए भी अच्छा है मैं भी कभी कभी इस स्कूल लेके जाती हूँ और बस फिर मैं जाडू लगाओंगी सुभे मैं नहीं लगा पाती हूँ इतना टाइम नहीं रहता है तो जिस दिन मैं स्कूल जाती हूँ उस दिन आके ही फिर मैं चार साड़े चार बचे चाड़ू लगाती हूँ और बस मखाना ठंडे हो गए थे एक बॉक्स में मैं एर टाइट जो डबा है उसमें बंद करके रख दें तो इट विल स्टे फ्रेश एंड करंजी फॉर वीक और सो किसी किसी दिन इतना काम रहता है कि बैटने का भी फुरसत नहीं मिलता सुबह 5.45 आई वो और अभी तक मेरे पैर चल ही रहे है और वो हो गया और उसके बाद चाई पीने का टाइम हुआ तो चाई मैंने बनाए हजबन आ गए थे और चाई पीते वक्ग जो मैं थोड़ी देर बैटती हूँ like 20-30 मिनिट तो इस रेस्ट ताइम और सबजी जो है पावभजी के लिए कुक हो गई है तो चाई पीके फिर मैं सबजी बना दूँगी और चाई पीके अगें किचिन में आ गई हूँ तो दिया मैंने लगा दिया है मंदिर में और फिर जो वेजी थे अच्छे से बॉइल होके ठंडे हो गए हैं तो उनको अच्छे से मैशर की हल्प से मैश कर दिऊंगी और फिर हम इसकी सबजी बनाएंगी पाव भजी खाना किस-किस को पसंद है do let me know it's one of my favorites मन्या भी बहुत चाओ से खाती है पहले उसको इतना खाने में इंटरेस्ट नहीं था but nowadays she loves and she enjoys it जैसे की चाट कोई भी हो पाव भजी या फिर डेली के जो food है उसमें भी उसके कुछ favorites है जैसे कि पालक सामबार उसको पसं पाव भजी पानी पूरी मिसल पाव या फिर वड़ा पाव चाट आइटम्स में पराथा अलू पराथा उसको पसंद है इडली सामबार तो बहुत अच्छे से चाओ से खाती है तो कड़ाई में मैंने बटर लिया है और बटर में थोड़ा सा कसूरी मेती क्रश करके अड़ किया है और उसमें ओनियन का जो पेस्ट है वो मैं एड करूंगी ओनियन पेस्ट को अच्छे से हमें एक दो मिनिट के लिए पूरना है और फिर उसमें चिंजर गारलिक का पेस्ट एड करूंगी चिंजर गारलिक और ओनियन पेस्ट को अच्छे से हम सोटे करेंगे ताकि उ और टमेटो प्यूरी को भी अच्छे से इसमें भूनना है ताकि उसका जो क्वांटिटी है थोड़ा रेडियूस हो जाए अगर फ्लेम हाई रख के हम कंटिनुसली मिक्स करेंगे न तो जल्दी भून जाएगा और फिर उसमें बेसिक से ड्राइ स्पाइस जैसे की हल्दी पा छोड़ा सा पाउभाजी जो मसाला है वह अभी एड़ करूँगी और थोड़ा बाद में ओर थोड़ा सा नमक अभी और थोड़ा बाद में तो कश्मीरी लाल चली मावडर healthy पाउडर से अच्छा सा उसमें क्लर आया है बस मिक्स कर देंगे faculty हो और फिर जो हमने वेजी जो पाव भाजी बनाना बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही अच्छा सा एक उसमेना कलर आया है मैंने कोई भी एक्स्रा कलर एड नहीं किया है या फिर अच्छे कलर के लिए पाव भाजी के लिए आप जो टिंड टोमेटो प्योरी है न वो भी यूज़ कर सकते हो उससे भी सबजियों में काफी अच्छा कलर आता है स्पेशली गेस्ट के लिए आप बना रहे हो या कोई ग्रेवी बना रहे हो तो वो टिंड जो टोमेटो प्योरी आते है उससे सबजी में अच्छा कलर आता है बस पानी डालके मैंने अच्छेस किया है नमक अच्छेस किया थोड़ा सा और पावभाजी मसाला उपर से बटर और खुप सारे धनिय पते से गार्निश किया है एंड पावभाजी इस रेडी थोड़ा सा अमचूर पाउडर मैंने उपर से डाला है खटास के लिए नहीं तो आप खाते वक्त थोड़ा सा निम्बू का रज जो है वो भी आड़ कर सकते हो एनिफिंग इस ओके और पाव को सेखने के लिए मैंने थोड़ा सा पाव भजी मसाला और धनिया जो है कट करके डाला है और इस बटर से हम पाव को सेखेंगे इससे पाव जो है काफी फ्लेवर फुल बनते है पाव भाजी के लिए नहीं अगर आपको पाव पसंद है तो इसी बटर में थोड़ा सा गारलिक भी आड़ करके अगर आप ऐसे सेखते हो ना तो काफी टेस्टी लगते है थोड़े लो फ्लेम में जादा देर आप पाव को सेखोगे ना तो थोड़ा सा वो क्रंची रहेगा और ये गरम-गरम खाना ये अच्छा लगता है तो पहले मैंने बच्चों को सर्व किया तो सबजी में उपर से थोड़ा बटर डाल के एंड वन्या वस वेरी हैपी काफी यमी और टेस्टी बना था तो दोनों ने ही शौक से खाया और पहले बच्चों को दिया और फिर हम दोनों ने भी खाया तो डिनर काफी अच्छा और यमी बना था आफ्टर लॉंग टाइम आइम पाव भाजी और दिनर करने के बाद अगें बैक टू दी किचन तो किचन क्ली रूटीन और जब भी आप ब्रेट रिलेटर कुई भी कुकिंग करते हो ना तो बहुत सारा फैल जाता है ब्रेट के क्रम्स बटर तो देर इस तो मुच तो क्लीन तो पहले मैंने काउंटर टॉप जो है वह क्लीन किया दो तीन बार और अच्छे से ड्राय किया उसके बाद कुक टॉप के जो स्रैंस वगरा है वो मैंने वाश करने डाले कुक टॉप को भी अच्छे से क्लीन किया सारे डिशेश को मैं पहले वाश करके रख देती हूं पानी से प्लेन वाटर से और फिर मैं डिश्व जोड़ करना मुझे पसंद नहीं है तो एक बार पानी से में वॉष करके ही डालती हूँ और एक बार सारे बरतनों को वॉष करके रखो न तो फिर उन्हें लाइक क्लीन करना भी आसान रहता है ने तो फिर बहुत सारा सोप वेस्ट होता है और गंदे बरतन वैसे ही हम वॉष करते है तो स्क्रब भी गंदा हो जाता है तो उसे बार बार धोना पड़ता है तो बेटर वाश और वैसल्स वन्स इन प्लेन वाटर और फिर उसके बाद आप सोप लगा के वाश कर सकते हो तो आई फॉलो दिस और बस किचिन क्लीनिंग पूरा हो गया था और उसके बाद इ है तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगे मेरे चानल के कंटेंट्स पसंद आते हैं तो प्लीज कंसिडर सब्सक्राइबिंग शेर विद्यूर्ट फ्रेंड्स आई पोस्ट वीडियोस एवरी फ्राइड़े तो आई विल सी यू इन मैं नेक्स्ट वीडियो तिल देन टे केर और बापाई